EduSeeker में आप सभी का स्वागत है। JRF NET का एग्ज़ाम निकालने के लिए छः वेपन्स मैं आपको प्रोवाइड कराने जा रहा हूँ। कौन कौन से वेपन्स है वो इतने इंपॉर्टेंट है कि अगर आपने उसको अच्छे से यूज़ करना सीख लिया ना तो एग्ज़ाम क्वालिफाई करके ही आओगे। पहला weapon free Telegram quiz group हमने क्रिएट कर रखा है। आपको अगर नहीं पता ज्वाइन कीजिए, टेलीग्राम में जाइए, लिखिए वहाँ पर EduSeeker क्विज, सर्च कीजिए, मिल जाएगा वो ग्रुप। 205 क्वेश्चन आज तक की डेट में हम ख़त्म कर चुके हैं। रोज़ 5 क्वेश्चन डेली आ रहे हैं और भी ये क्वेश्चन आएंगे और इनकी फ्रीक्वेंसी जैसे जैसे एग्जाम पास आएगा हम बढ़ाते जाएंगे। इसके साथ फ्री क्रैश कोर्सेज चैनल पर शुरू हो रखे हैं। Paper-2 के, आईआर के हम थ्योरीज कर रहे हैं अच्छे से, और Paper-1 का Foundational Course आज शुरू होने जा रहा है। उस कोर्स के बारे में मैं जानकारी आगे चलकर आपको दूंगा। इसके साथ पेड ebooks रहेंगी हमारी, Paper-1 की भी, Paper-2 की भी। Paper-1 और Paper-2 के दोनों 2024 एडिशन हमने लॉन्च कर दिए हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है इन सभी चीज़ों का, जाकर आप परचेज कर सकते हैं और पढ़ना शुरू कर सकते हैं, क्योंकि ये जो ebooks है इनको हम कहते हैं रैपिड फायर रिवीजन। ये रिवीजन के लिए ही बनाई गई ebooks है, प्रेपरेशन के लिए नहीं है। लास्ट टाइम जब कम बच जाता है और स्टूडेंट आ जाते हैं पैनिक सिचुएशन में, उनकी पैनिक को रिलीफ करने के लिए ही ऐसी ebooks बनाई गई है, ताकि आप आसानी से, आराम से एक ही जगह पर आपको सारे नोट्स पढ़ने के लिए मिल जाए और वहां से पढ़कर आप कॉन्फिडेंटली एग्जाम में बैठ सकते हो। इसके साथ हम Paper-1 और Paper-2 के 5 साल के पुराने PYQs भी फुली डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ प्रोवाइड कराते हैं, उसको भी आपने समझना है। एक चीज़ मैं बता दूं, Paper-1 सिर्फ इंग्लिश में अवेलेबल है, लेकिन Paper-2 की ebooks इंग्लिश और हिंदी दोनों में अवेलेबल है, आप परचेज कर सकते हैं। एडवांस Mock Test Series जो इंग्लिश मीडियम में अब तक लॉन्च की गई थी, वो हिंदी मीडियम में भी काम चल रहा है। 20 मई के बाद वो बाइलिंगुअल बन जाएगी, हिंदी मीडियम भी उसका लुत्फ ले सकते हैं। लेकिन इंग्लिश मीडियम अगर आपने वो नहीं ली है, सब्जेक्ट वाइज 100 100 MCQ आपको उसमें मिलने वाले हैं, तो आप परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बचे 2 वेपन्स और, उनमें से 5th सरप्राइज मैं रखने वाला हूं और 6th भी अभी सरप्राइज है जो नेक्स्ट वीक तक मैं आपको रिवील कर दूंगा। टेलीग्राम के क्विज ग्रुप में ज्वाइन कीजिए और एक टेलीग्राम का हमारा ग्रुप है EduSeeker डिस्कशन ग्रुप, वो सर्च कीजिए, वहां पर भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे अपडेट्स मैं वहां पर दे रहा हूं। ये छह वेपन को अच्छे से यूटिलाइज, ये छह वेपन में अच्छे से ट्रेनिंग ले लोगे मुझसे, चलाना सीख लोगे इनको, जिसके चलते JRF NET निकाल कर आओगे। अब बात करते हैं इस Foundational Course की जो Paper-1 का है, ये क्यों लेकर आए हैं, इसके क्या मायने हैं, क्या-क्या है इसमें। डाटा इंटरप्रिटेशन, Logical Reasoning और मैथमेटिकल रीजनिंग हमारे स्टूडेंट्स की बहुत वीक है।
जब भी वो एग्ज़ाम देकर आते हैं इन्हीं चीज़ों के बारे में डिस्कस करते हैं कि थ्योरी तो हम कर लेते हैं, टीचिंग एप्टीट्यूड कर लेते हैं, रिसर्च एप्टीट्यूड कर लेते हैं, हम कम्युनिकेशन कर लेते हैं, हायर एजुकेशन, ऐसी ऐसी सारी चीज़ें कर लेते हैं सर, क्योंकि आपने रैपिड फायर रिवीजन की Paper-1 ई बुक में दे रखा है। लेकिन उसमें चाहे data interpretation, logical reasoning, mathematical reasoning की बहुत सारी चीज़ें दे रखी हैं, लेकिन फिर भी सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं। उसके लिए ही ये Foundational Course है। क्यों? क्योंकि 15 क्वेश्चन इसमें से आते हैं और 15 क्वेश्चन में मेरे स्टूडेंट वीक हो जाए ये मुझे गवारा नहीं है। मैंने मैम से रिक्वेस्ट करके ये Foundational Course उनसे तैयार करवाया है। फ्री रहेगा, आराम से सीखिए। आज मैम आपको डाटा इंटरप्रिटेशन का कराने वाले percentage कैसे निकालते हैं अच्छे से सीख लेना। और इसके साथ हम करवाने वाले हैं प्रोवाइड Worksheet. आप नीचे डिस्क्रिप्शन में देखना, आपको एक Worksheet मिल रखी होगी ताकि आप मेथड बेस्ड क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व करना सीख जाएं। उसको सॉल्व कीजिए, उसमें आंसर भी दे रखे हैं, लेकिन जैसे जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा ये सब्जेक्ट या ये क्वेश्चन आपके इम्प्रूव होते जाएंगे। आराम आराम से हमारे साथ रहिए, धीरे धीरे सब चीज़ें कवर करते जा रहे हैं, करते जाएंगे। पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, पढ़ाई कीजिए अच्छे से। मैम से आप डाटा इंटरप्रिटेशन के बारे में आज पढ़ना शुरू कर दो अच्छे से, सिंसियर बच्चे बन जाओ, सीरियस हो जाओ। चलिए मैम से सुनते हैं।
तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बेसिक से कि डाटा इंटरप्रिटेशन होता क्या है। देखिए, डाटा इंटरप्रिटेशन होता है जब आप अंडरस्टैंड करते हो, ऑर्गेनाइज करते हो and then you are drawing appropriate solutions from the given data. अब वो डाटा आपको किसी भी फॉर्म में मिल सकता है, चाहे पाई ग्राफ के फॉर्म में हो, बार ग्राफ के फॉर्म में हो या सिंपल टेबल के फॉर्म में हो। Now further 5 questions from each data interpretation paper comes from combining different topics. अब ये जो टॉपिक्स होते हैं, ज़्यादातर टॉपिक्स ही कौन-कौन से होते हैं। सबसे पहला होता है आपका percentage, उससे क्वेश्चंस आते हैं। हाई चांसेस होते हैं कि percentage से ही क्वेश्चन होता है डाटा इंटरप्रिटेशन में। देन रेशियो और proportion also and averages. So you know ये सारे concepts are very important for you to understand that how to solve the data interpretation questions. ठीक है ना, let's dive into data interpretation. कौन कौन से कंसेप्ट्स आपको पता होने चाहिए डाटा इंटरप्रिटेशन सॉल्व करने के लिए and how to solve these questions from the basics. तो सबसे पहले percentage का आपको प-, कंसेप्ट पता होना चाहिए। Percentage से देखिए क्वेश्चंस आते हैं, percentage इंक्रीज, इंक्रीमेंट या राइज के फॉर्म में, या percentage डिक्रीज, डिक्रीमेंट या फॉल के फॉर्म में। अपार्ट फ्रॉम दैट रेशियो से क्वेश्चन आता है। रेशियो क्या होता है? स्मॉलेस्ट पॉसिबल वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी होती है। Uh, देन एवरेजेस से क्वेश्चन होता है, तो average is basically sum of all, all the observations upon number of observations. तो ये सारे कंसेप्ट्स आपको कैसे अप्लाई करने हैं, कौन से क्वेश्चन में कैसे अप्लाई होंगे, वो सब हम आपको समझाएंगे। So now this part is truly dedicated to the concept of percentage. Percentage का पूरा कंसेप्ट हम इसमें डिस्कस करेंगे, कैसे percentage को निकालना होता है, percentage इंक्रीज का क्या फॉर्मूला है, percentage डिक्रीज का क्या फॉर्मूला है, नेट चेंज जो आता है percentage में वो कैसे निकालते हैं, everything we will be discussing. और ये जो पार्ट है percentage का, ना ही ये आपको हेल्प करेगा सिर्फ डाटा इंटरप्रिटेशन के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, बल्कि ऐसे कोई भी क्वेश्चन जो percentage के टॉपिक से आते हैं, चाहे मैथमेटिकल रीजनिंग में ही क्यों ना हो, you will be able to give, you will be easily able to solve these questions. ठीक है, नाउ लेट्स डिस्कस कि percentage होता क्या है। देखिए, percentage को आप ब्रेक डाउन करोगे so that is per and cent.
पर मतलब डिवाइड, सेंट इज 100। तो दैट मीन्स कि आपको 100 के टर्म्स में पूरा पार्ट निकालना है कि क्या पार्ट है इन टर्म्स ऑफ 100, और जो भी वैल्यू गिवन होती है आपको कन्वर्ट करना होता है उसे percentage की फॉर्म में, ठीक है। अब इसे बहुत ईजी एग्जाम्पल के थ्रू समझिए। There is this girl name Sita जिसकी सैलरी है 10,000 rupees. Then there is this girl named Geeta जिसकी सैलरी है 20,000 रुपीज़, ठीक है। So now the question is the salary of Geeta is what percentage of salary of Sita, कि गीता की सैलरी कितनी percentage है सीता की सैलरी की, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, इसके लिए आप करेंगे जो भी वैल्यू है, अब देखिए क्वेश्चन में पूछा गया है कि गीता की सैलरी कितनी percentage है ऑफ सीता सैलरी। तो सबसे पहले आप रखेंगे गीता की salary that is 20,000 upon Sita की salary that is 10,000 into 100, और जब आप इसे सॉल्व करेंगे you will be getting the answer that is 200 percentage. Now इससे आप ओरली भी सॉल्व कर सकते थे without applying the formula, that is कि आप that is जो भी गिवन वैल्यू है, जो फर्स्ट वैल्यू है वो 100% है, ठीक है। तो अगर सीता की जो 10,000 सैलरी है वो 100% है, तो ऑब्वियसली जो गीता की सैलरी है वो सीता की सैलरी की डबल है। तो अगर सीता की सैलरी 100% है तो गीता की सैलरी कितनी हुई, 200%, ठीक है। तो एक तो ये बेसिक कंसेप्ट हो गया। दूसरी चीज़ ये समझिए कि percentage निकालने का सिंपल फॉर्मूला होता है part upon whole into 100, ठीक है। Let's say, so let's say question है कि rupees fifty is what percentage of rupees five hundred. तो रुपीज़ फिफ्टी कितना परसेंट है, सो रुपीज़ फिफ्टी कितना परसेंट है फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, पार्ट जो है that is rupees fifty, पूरा आपको अमाउंट जो दे रखा है whole that is five hundred into hundred. जब आप इसे सॉल्व करेंगे you will be getting the answer that is 10%, ठीक है। अब ये तो एक बेसिक चीज़ हो गई कि आप फॉर्मूला लगा के कैसे निकालते हो percentage, बट एक ब्रॉड ओवरव्यू में अगर डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, 10% निकालना है, 5% निकालना है, 20% निकालना है, तो उसका ईजिएस्ट तरीका ये है कोई भी जो वैल्यू गिवन है उसमें आप डेसिमल लगा लें। Let's say यही क्वेश्चन में देखें कि अगर 500 जो हमें टोटल वैल्यू दे रखी थी, सो आप क्या करेंगे, फ्रॉम द लास्ट पोजीशन आप फर्स्ट प्लेस पे डेसिमल लगाएँगे। When you put decimal here तो this remains the value that is 10%। तो ये कितना है 50, तो 50 इज इक्वल्स टू 10%, आपको सॉल्व करने की भी जरूरत नहीं पड़ती। ऐसे ही अगर आप 1000 का 10% आपको निकालना है, आप डेसिमल लगा लीजिए और जो आगे का अमाउंट बचेगा that is your 10%। तो इससे कितनी भी बड़ी वैल्यू हो, let's say thirty five, um, thousand अगर वैल्यू है और इसका 10% निकालना है तो you easily put decimal and जो रिमेनिंग वैल्यू है that is your 10%। तो ऐसे आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं, 10% है, अगर 20% पूछा है तो आप इसका ही डबल कर दीजिए, 3500 का डबल करना ईजी होगा, that is 7000। तो 7000 हो गया 20% of the same value, that is, uh, so 7000 is the 20% of 35,000, ठीक है। ऐसे ही आप इसे और कट डाउन भी कर सकते हैं। अगर 5000 पूछा है तो आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, 35,000 का आप देखें डायरेक्टली 10% 3500 होता है, इसका हाफ डिवाइड कर देंगे that is 5%। तो इस तरीके से भी आप सॉल्व कर सकते हैं। अब वो आपको चूज़ करना है कि कौन सी चीज़ आपके लिए एप्लीकेबल है, आपको कौन सा तरीका ज़्यादा ईजी लग रहा है अप्लाई करने के लिए, तो वो कैसे आपको पता चलेगा जब आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आप अपने एंड पे ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए।
और आप अपने हिसाब से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करिए और जो भी आपको अपने हिसाब से लग रहा है कि ये फार्मूला से मैं ज़्यादा इजी निकाल पा रहा हूँ, कि ओरली मुझे ये चीज़ ज़्यादा अच्छी लग रही है तो मैं ये फार्मूला लगाऊंगा, या फिर नहीं मुझे स्टेप बाय स्टेप चलना है, so that is according to you what you prefer, क्योंकि आपको आंसर सही चाहिए, राइट। और फार्मूला आप अपनी मर्जी से चूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी मैथ्स अच्छी है तो आप ओरली भी सॉल्व कर सकते हैं, राइट। नाउ अब बात करते हैं स्टेप बाय स्टेप की। So now these were the most common and easiest way जिस तरीके से यू नो percentage निकालते हैं, but still we will be covering step by step. तो सबसे पहले बेसिक्स जानते हैं कि percentage निकालने के लिए कि कौन-कौन से बेसिक्स होते हैं और कैसे निकाला जाता है, कि कौन सी वैल्यू डिवाइड होगी, कौन सी वैल्यू मल्टीप्लाई होगी, ठीक है, ये सारी चीज़ें। सो देखिए percentage की जो ज़्यादातर प्रॉब्लम होती है दे इन्वॉल्व थ्री वेरिएबल्स, ठीक है, जिसमें से आपको दो वेरिएबल्स गिवन होंगे, आपको एक फाइंड आउट करना होगा। और वो तीन वेरिएबल्स कौन-कौन से होते हैं, वो होता है rate, base and amount. Rate क्या होता है, देखिए रेट वो वैल्यू होगी that is followed by sign, base वो वैल्यू होती है that is followed by the word of, and third is P that is amount of percentage that is followed by the word is, ठीक है। Now let's understand with example. So basically अगर आपको अमाउंट ऑफ परसेंट निकालना है so that is rate into base, और अगर आपको बेस पूछा गया है निकालने को तो that will be amount of percent upon rate, and अगर आपको रेट पूछा गया है तो that will be amount of percent upon base. तो ये तीन बेसिक फॉर्मूलाज हैं। कैसे अप्लाई करना है जानते हैं एक एक करके, ठीक है। तो एग्जाम्पल के थ्रू समझिए। सो अब इसे एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। नाउ द क्वेश्चन इज कि 75 K G is what percentage of 500 K G, ठीक है। अब इसमें क्या दे रखा है, देखिए इसमें दे रखा है अमाउंट ऑफ percentage. तो इसमें क्या क्या दे रखा है, देखिए इसमें हमें दो वैल्यूज दे रखी हैं, पहली है अमाउंट ऑफ परसेंट और दूसरा that is base. Amount of percent कौन सी वैल्यू है, दैट इज 75 के जी। अब इस क्वेश्चन में आपको क्या फाइंड आउट करना है, इस क्वेश्चन में आपको फाइंड आउट करना है रेट, क्योंकि rate is followed by the sign percentage, आपको percentage पूछी गई है। तो रेट का फॉर्मूला क्या है, that is amount of percent upon base. और क्वेश्चन में आपको दोनों चीजें प्रोवाइडेड हैं। अमाउंट ऑफ परसेंट क्या है, दैट इज 75 के जी, क्योंकि that is followed by is, and 500 KG क्या है, that is your base because it is followed by of, ठीक है। तो ना 75 अपॉन 500 इंटू 100 आप करेंगे, you will be getting the answer that is 15%। So that is how you solve these types of question, ठीक है। अब एक और एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। So now the next example is कि फाइंड 8% ऑफ रुपीज 625, ठीक है। सो नाउ देखिए रेट इज गिवन क्योंकि percentage साइन लगा हुआ है, ठीक है, 8% निकालना है आपको, एंड बेस भी गिवन है, एंड बेस भी गिवन है that is followed by the word of which is of rupees 625। तो अब आपको निकालना है क्या, आपको निकालना है अमाउंट ऑफ परसेंट। तो अमाउंट ऑफ परसेंट, percentage निकालने का क्या फॉर्मूला है, that is rate into base. क्या फॉर्मूला है, that is rate into base. तो आप रेट क्या लिखेंगे, रेट है आपका 8%, तो 8 अपॉन 100 लिखेंगे आप, बिकॉज आपको percentage के फॉर्म में आंसर चाहिए, ठीक है।
And then you will be multiplying it by base, that is 625. So 8 upon 100 into 625, the answer comes to be 50. So yes, 8% 625 का होता है 50. So now the next concept is percentage change. अब percentage चेंज का जो कंसेप्ट है, देखिए उसमें percentage चेंज में दोनों चीज़ें हो सकती हैं। Percentage चेंज इंक्रीज भी हो सकता है, ठीक है, percentage चेंज में डिक्रीज भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है। तो उसका क्या फॉर्मूला है, देखिए उसका फॉर्मूला ये है, देखिए उसका बहुत सिंपल फॉर्मूला है, that is जो न्यू अमाउंट आपको गिवन है उसको आप माइनस करेंगे ओरिजिनल अमाउंट से, डिवाइड करेंगे ओरिजिनल वैल्यू से एंड उसे मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से, ठीक है। या इसे आप इजीली फॉर्म में ऐसे भी याद रख सकते हैं, final minus initial upon initial into 100। अन्ना आपके मन में सवाल होगा 100 से क्यों मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि आपको percentage निकालनी है, right. So yes, now apart from that अगर आपको डिफरेंस डायरेक्टली गिवन है तो आप direct difference upon base value into 100 करके भी निकाल सकते हैं। Now percentage change का कंसेप्ट हम क्वेश्चन सॉल्व करके एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। अब सबसे पहले percentage चेंज हम लोग डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल जिसमें इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। सो let's say जो सैलरी है अमन की, that is increased from 20,000 to 25,000, तो आपको percentage इंक्रीज निकालना है सैलरी में क्या है, तो वो कैसे निकालेंगे आप? 20,000 जो है वो आपकी इनिशियल वैल्यू थी, 25,000 जो है वो आपकी फाइनल वैल्यू है। आप डिफरेंस निकाल सकते हैं, 20,000 माइनस 25,000 कितना होता है, 5,000। तो आप डायरेक्टली ये भी लिख सकते हैं difference upon base value into 100, so that is 5,000 upon 20,000 into 100, the answer will be 25%। So that is how you find out percentage increase, ठीक है। अगर क्योंकि ये वैल्यूज इजी वैल्यूज है तो डिफरेंस आप you know orally निकाल पा रहे हैं, पर अगर कोई ऐसी वैल्यूज हैं जिसमें आपको डिफरेंस इतने ईजिली नहीं निकाल पा रहे तो आप direct so final value minus initial value upon initial value into 100 करके भी निकाल सकते हैं। Now next example है percentage डिक्रीज का, ठीक है। तो इसमें क्या है कि सैलरी जो अमन की है वो डिक्रीज हो गई है फ्रॉम 25,000 टू 20,000। अब आपको निकालना है percentage चेंज, बट क्या डिक्रीज आया है सैलरी में, तो उसके लिए भी सेम ही फॉर्मूला है कि जो भी फाइनल वैल्यू है जो है आपकी 20,000 minus initial value that is your 25,000 upon 25,000, क्योंकि इसमें इस केस में 25,000 जो है वो आपकी इनिशियल वैल्यू है, इंटू 100 आप करेंगे, so that comes to be 20%। Fine. So this is how you solve the question for percentage change when it comes to the decreasing value, ठीक है। Now the next type of question is कि जो नेट परसेंट चेंज आता है तो वो कैसे निकालना होता है। Let's say question आ गया कि जो अमन की सैलरी है वो इंक्रीज हुई 20% से, फिर उसके बाद वो दोबारा इंक्रीज हुई 10% से, तो जो नेट percentage चेंज है सैलरी में वो क्या है। तो देखिए इसके लिए आप कैसे निकालेंगे, आप ओवरऑल percentage इफेक्ट से निकाल सकते हैं कि आपने देखा कि अमन की जो सैलरी है let's say वो 100 थी, जब इस टाइप के क्वेश्चन हो तो आप वैल्यू जो है वो 100 मानिए, ठीक है। तो अगर 100 अमन की सैलरी थी और वो 20% इंक्रीज हुई है तो 100 का 20% इज व्हाट 20, तो that comes to be 120, ठीक है। तो 120 हो गई अमन की सैलरी 20% इंक्रीज होने के बाद, ठीक है। Then again अब ये जो 120% है इसमें 10% इंक्रीज हुआ है, तो 120% का 10% क्या हुआ, आप डेसिमल लगा के डायरेक्ट निकाल सकते हैं, that is 12।
तो अगर 120 में, सो अगर 120 में आप 12 ऐड करोगे so that comes to be 132। तो अब जो अमन की सैलरी हो गई वो हो गई 132। तो अब जो नेट परसेंटेज चेंज है वो कितना हुआ, वो हुआ 20% इधर का एंड सो अब जो नेट परसेंट चेंज है 100 टू 132 वो कितना है, दैट इज ऑफ 32, तो दैट इज 32 परसेंटेज, ठीक है। अब ये ओरली मैंने आपको करके बताया है, राइट। इसका फॉर्मूला भी होता है, इसका फॉर्मूला अगर आपको निकालना है नेट चेंज का तो that is, so that is x plus y plus x into y upon 100। But better it is to imagine a value 100 in such questions because you know ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स होते हैं वो मैथ्स बैकग्राउंड के नहीं होते, उन्हें यही फॉर्मूला से डर होता है, right. Right now let's solve the data interpretation questions जिस टाइप के आपके एग्जाम्स में पूछे गए हैं। So now we will be solving PYQs of your data interpretation question. So the first PYQ is your June 2023 session. तो ये डाटा इंटरप्रिटेशन जो था वो आपके एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। इसमें भी देखिए परसेंटेज का फॉर्म में ही है। So now the question is कि what is the total number of employees जो प्रेफर करते हैं ट्रैवल करना by metro from A B and C, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर था that is option number 1, that is 39808। सो इसका जो करेक्ट आंसर था that was option number 1, that is 3908। तो इसे कैसे सॉल्व करना था, देखिए जितनी भी कंपनीज थी that is company A, company B and company C, जो क्वेश्चन में गिवन है आप उसका फाइंड आउट करेंगे। तो कंपनी ए में जो एम्प्लॉयज हैं जो मेट्रो प्रेफर करते हैं वो डाटा इंटरप्रिटेशन में दे रखा है दैट इज 68%, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज जो है कंपनी ए के वो कितने हैं, दैट इज 2300। तो अब आप क्या निकालेंगे, आप निकालेंगे टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज जो कंपनी ए के मेट्रो प्रेफर करते हैं दैट इज 68% आपको निकालना है 2300। तो आप क्या करेंगे 68 अपॉन 100, क्योंकि 68% आपको निकालना है, राइट। तो 68 upon 100 into 2300 is equals to 1564। Fine. ऐसे ही आप कंपनी बी का निकाल लेंगे कि कंपनी बी में जो एम्प्लॉयज प्रेफर करते हैं मेट्रो वो डाटा इंटरप्रिटेशन में दे रखा है 60% है, और कंपनी बी में जो टोटल नंबर दे रखा है कंपनी का that is employees that is 1560। तो ऐसे ही अब आप 60% निकाल देंगे 1560 का। तो कैसे निकालेंगे, 60 अपॉन 100 into 1560 is equals to 1936। ऐसे ही आप कंपनी सी का निकाल लेंगे कि कंपनी सी में जो एम्प्लॉय हैं जो मेट्रो प्रेफर करते हैं वो कितने दे रखे हैं DI में, 55%। टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय जो कंपनी सी के थे वो कितने थे, 25,000। टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज जो कंपनी सी के दे रखे हैं दैट इज 2560। तो 55% ऑफ 2560 आप निकाल लेंगे तो 55 upon 100 into 2560 that comes to be 1408। अब आप क्या करेंगे, आप ये तीनों को सम अप कर देंगे, क-, जितने भी, अ, एम्प्लॉयज निकले हैं ए बी एंड सी के जो मेट्रो प्रेफर करते हैं, so that is 1564 plus 1936 plus 1408। So the answer comes to be 3908, which is your option number first. So now let's move with another PYQ. So June 2023 shift 1 में ये डाटा इंटरप्रिटेशन आया था, ठीक है। तो इसमें ये क्वेश्चन था कि what is the total number of children who do not attend school from the village second and village third together.
So now the correct answer was option number third, that is 518। तो वो कैसे निकला देखिए। सो देखिए DI में आपको ये दे रखा है कि जितने भी नंबर ऑफ चिल्ड्रन है सारे विलेजेस में मिला के, पाँच विलेजेस में मिला के, दैट इज 5800। सो जब आप DI के क्वेश्चन सॉल्व करें तो पूरा you know जो पैसेज दे रखा है DI के ऊपर वो रीड कर लें कि एडिशनल कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन दे रखी है। जैसे इस DI में दे रखा था कि जितने भी फाइव विलेजेस हैं उनकी टोटल पॉपुलेशन जो है दैट इज 5800, ठीक है। और उसमें से जो बच्चे स्कूल अटेंड कर रहे हैं फाइव विलेजेस के, दैट इज 3600। तो coming back to the question, जो सो देखिए village 2 has a total of 24% of children out of 5800। तो 24% ऑफ 5800 आप निकाल लेंगे, that is so village 2 के आप 24% निकाल लेंगे बच्चे of 5800, that is 24 upon 100 into 5, that is 24 upon 100 into 5800, that comes to be 1392, ठीक है। ऐसे ही आप विलेज, ऐसे ही जो विलेज 2 है that has 28% of children जो स्कूल अटेंड कर रहे हैं, ठीक है, आउट ऑफ 3600। तो 28% आप निकाल लेंगे 36% का with the same formula, 28 upon 100 into 3600, that comes to be 1008। अब आप क्या करेंगे, आप माइनस कर देंगे जो नंबर ऑफ चिल्ड्रन है विलेज 2 के एंड ऐसे बच्चे जो स्कूल अटेंड कर रहे हैं, तभी तो आपको पता चलेगा वो क्या नंबर ऑफ स्टूडेंट है जो अटेंड नहीं कर रहे। So that is 1392 minus 108, that comes to be 384, ठीक है। ऐसे ही आप विलेज 3 का निकाल लेंगे तो विलेज 3 के टोटल नंबर ऑफ चिल्ड्रन जो है that is 11% out of 5800, तो 11% upon, so 11% of 5800 will be 1638. How? 11 upon 100 into 5800, you will be getting the answer 1638. ऐसे ही विलेज 3 के 14% ऑफ चिल्ड्रन अटेंड जो स्कूल कर रहे हैं out of 3600, that will be 504. कैसे 14%, uh, कैसे 14 upon 100 into 3600, you will be getting the answer 504. So अब ये जो टोटल नंबर ऑफ चिल्ड्रन है and you will be minus it from the one जो अटेंड कर रहे हैं स्कूल, that is 504, तो 638 minus 504, it comes to be 134. तो total number of non attending children from village second and village third together is equals to 384 plus 134, uh, the answer comes to be 518, which is your option number third. So now let's move with another PYQ. So this is of your 2023 March shift 1 paper. तो ये DI आपसे पूछा गया था जिसमें आपको डाटा गिवन था, डिपार्टमेंट वाइज ब्रेकअप था। सो आइए क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन है कि आपको total number of female employees find out करना है जो वर्क कर रहे हैं प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट डिपार्टमेंट में टुगेदर। अब इधर ट्रिक ये थी कि आपको you know female employees का रेशियो निकालना पड़ेगा, परसेंटेज निकालना पड़ेगा, क्योंकि फीमेल एम्प्लॉय का डायरेक्ट वैल्यू गिवन नहीं है। आपको टोटल नंबर दे रखा है और आपको मेल दे रखा है, तो आपको टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज में से माइनस करना है मेल एम्प्लॉयज को, then you will be getting the answer for female employees. So fine, ये एनालिसिस आपको खुद करना है कि कौन सा डाटा गिवन है, कौन सा डाटा आपसे पूछा गया है निकालने को, अब उसको निकालना कैसे है, स्टेप पे कैसे पहुँचना है, ठीक है। अब total number of female employees जो वर्क कर रहे हैं प्रोडक्शन एंड मार्केटिंग डिपार्टमेंट में वो आपको निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले आप निकालेंगे total number of female employees जो वर्क कर रहे हैं प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में। अब टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज कितने हैं प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में, दैट इज 35 That is 35%। 35% ऑफ 1800 कितना हुआ, 35 upon 100 into 1800, you will be getting the answer 630। ठीक है, नाउ अब जो मेल है, मेल एम्प्लॉय कितने हैं, दैट इज 50% ऑफ 1020। ठीक है, क्योंकि टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज कितने हैं, 1020 मेल एम्प्लॉयज हैं, पर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में 50% है, तो 50% ऑफ 1020 कम्स टू बी 510। फाइन, तो फीमेल एम्प्लॉयज कितने हो गए, टोटल माइनस मेल एम्प्लॉयज। तो टोटल जो एम्प्लॉयज थे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में दैट वाज 630 और जो मेल एम्प्लॉयज थे दैट वाज 510। तो दैट कम्स द आंसर कि फीमेल एम्प्लॉयज कितने हैं, दैट इज 630 माइनस 510 इक्वल्स टू 120। ऐसे ही आप फाइंड आउट कर देंगे total number of female employees जो वर्क कर रहे हैं मार्केटिंग डिपार्टमेंट में, सेम स्टेप्स को फॉलो करके टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज निकालेंगे you know marketing department में। So that is 18% of 1800, so it comes to be 324 with the same formulas. ऐसे ही आप मेल परसेंट ऐसे ही आप मेल एम्प्लॉयज़ का परसेंटेज निकाल लेंगे, तो मेल एम्प्लॉयज़ का दे रखा है 15% है, तो 15% ऑफ 1020 इक्वल्स टू 153। तो फीमेल एम्प्लॉयज़ कितने हो गए, total minus male employees, that comes to be 171। 324 minus 153 it comes to be 171। अब आपसे क्या पूछा गया था कि ये दोनों जो डिपार्टमेंट है, प्रोडक्शन एंड मार्केटिंग डिपार्टमेंट, इनमें फीमेल एम्प्लॉयज़ कितने हैं। तो आपको पता है प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में अब आपको पता है 120 फीमेल एम्प्लॉयज़ हैं, मार्केटिंग डिपार्टमेंट में 171 फीमेल एम्प्लॉयज हैं, इनको दोनों को ऐड कर देंगे, you will be getting the answer 291। So which is your option number third, that is the correct answer. So now let's move with the next question. So the next question is your 2022 shift second का DI है ये। तो इसमें अभी आपको काफ़ी डाटा गिवन है, दैट इज 2016 से 2021 का डाटा गिवन है year wise. Now you have to find the answers for the questions. So now the question is, आपको नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो लीव कर रहे हैं is approximately what percent of number of students that are taking admission in college Q from the year 2016 to 2021। अब जब इस टाइप का डाटा इंटरप्रिटेशन आपको दिया गया हो तो इसमें ये ज़रूर याद रखना कि वो वैल्यूज़ मार्क कर लें कि किसकी वैल्यू पूछी गई है। तो आपको इस, इस क्वेश्चन में स्पेसिफिकली किसकी पूछी गई है, कॉलेज क्यू की। अब कॉलेज क्यू की कब से, 2016 से 2021 तक। तो ये सारी जो वैल्यूज़ हैं ये यूजफुल रहेंगी, कौन सी, जो ये बच्चे लीव कर रहे हैं और ये जो बच्चे अटेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये बहुत क्लियरली आप लिख, तो ये बहुत क्लियरली मार्क कर लिया करिए, तो इससे ना कंफ्यूजन नहीं होगा, आप वैल्यूज़ को मिक्स नहीं करेंगे जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो इसे कैसे फाइंड आउट करेंगे, सबसे पहले आप फाइंड आउट कर लेंगे जो भी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं जो कॉलेज क्यू को लीव कर रहे हैं 2016 से 2021 को, तो वो कौन कौन से हैं, वो आपके हो गए 500, ये वाली वैल्यूज लीव वाली 500, 430, 420, 380 एंड 440। इन सबको आप ऐड कर लोगे, you will be getting the answer 2170, ठीक है। नाउ आप सेकंड वैल्यू आप निकालेंगे जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं जो एडमिटेड हुए हैं कॉलेज क्यू में फ्रॉम 2016 टू 2021। सो वो कौन सी वैल्यूज़ हैं, वो ये वाली वैल्यूज़ है जो एडमिटेड हुई हैं कॉलेज क्यू में 2100, 900, 650, 570, 600 एंड 680। फाइन, इनको आप ऐड कर लोगे, you will be getting the answer 5500। Now आपको अप्रॉक्सीमेट परसेंट पूछा गया था of students leaving to students taking admission. वो आप कैसे फाइंड आउट करेंगे? सेम जो फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, part upon whole into 100, that will be 2170 upon 5500 into 100, you will be getting the answer 39.4। अब क्योंकि आपका जो क्वेश्चन है उसमें 39.4 कोई वैल्यू नहीं है, पर जो सबसे क्लोजेस्ट वैल्यू है that is 39, तो जो करेक्ट आंसर होगा that will be option number third, that is 39%। तो याद रखिएगा कभी-कभी क्वेश्चंस में डायरेक्ट वैल्यू नहीं होती, उनकी अप्रॉक्सीमेट परसेंटेज भी होती हैं, और इस क्वेश्चन में तो लिखा भी गया था कि अप्रॉक्सीमेट वैल्यू परसेंट क्या है, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं, जो अप्रॉक्सीमेट परसेंट हो आप उस पर टेक आउट कर सकते हो। Okay, so now let's move with the next PYQ। So ये PYQ है आपका 2021 का शिफ्ट 1 का। तो इसमें ये जो डाटा इंटरप्रिटेशन दे रखा था, इसमें वैल्यूज भी दे रखी थी कि जो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं that is 3000 students including seven fifteen, including 1750 जो है वो गर्ल्स हैं, ठीक है। तो ये आपको डाटा दे रखा था। तो सबसे पहले आपको हमेशा डाटा इंटरप्रिटेशन में ये ऑब्जर्व करना है कि कौन-कौन सी वैल्यूज गिवन है, ताकि बाद में जब क्वेश्चन सॉल्व करो तो आपको यू नो रिकॉल ना करना पड़े, यू आप उसे नोट डाउन कर लो कि टोटल नंबर दे रखा है, आप एक जगह लिख लीजिए टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दे रखा है 3000 है, अ, गर्ल्स का दे रखा है कि टोटल नंबर ऑफ गर्ल्स हैं जो 1750 हैं। तो अब आपसे जो क्वेश्चन है उसमें पूछा गया था कि what is the approximate percentage of boys in the school. अब आपको टोटल दे रखा है, गर्ल्स का दे रखा है, बॉयज़ का नहीं दे रखा, तो आप उसको निकालेंगे कैसे? देखिए तो ना इस क्वेश्चन में क्या है, आपसे स्पेसिफिकली तो नहीं पूछा गया कि स्विमिंग में, ड्राइंग में, डांसिंग में कितना है, आपसे डायरेक्टली पूछा गया है कि what is the approximate percentage of boys in the school. तो अब टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आपको क्वेश्चन में ही गिवन है कि थ-, 3000 है और टोटल नंबर ऑफ गर्ल्स कितना है, 1750 है, तो बॉयज़ कितना हो गया, 1250 हो गया, ठीक है। तो अप्रॉक्सीमेट परसेंटेज क्या हो गया बॉयज़ का, 1250 upon 3000 into 100, that comes to be 41.67%। तो अप्रॉक्सीमेट इसका क्या होगा, 42%, जो आपका क्लोजेस्ट ऑप्शन दे रखा है ऑप्शन नंबर 1, ठीक है। इसी टाइप के इसी सेम DI में से और भी क्वेश्चन थे कि आपको स्विमिंग में निकालना था, ड्राइंग में निकालना था, पर ये क्वेश्चन बहुत ईजी क्वेश्चन था। So yes, this is how you solve questions from data interpretation जो परसेंटेज के कंसेप्ट से हैं। So this was the part 1। अब आने वाले पार्ट में we will be solving the questions of data interpretation जिसमें रेशियो से क्वेश्चन पूछा गया है या एवरेज निकालने को आया है। So we will be covering the entire concept and also जो बेसिक क्वेश्चन, डायरेक्ट क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं DI के। So yes, I hope you find this video helpful. Then please do like, share and comment and stay tuned for the more upcoming videos. Thank you.